नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel V two nursing पे। दोस्तों आज हम MP nursing Counsil का एक अपडेट लेके आए हैं, जो कि nursing संवर्ग nursing फैकल्टी के लिए है। MP nursing Counsil के जो प्रशासक हैं उन्होंने क्या कुछ कहा है उस नोटिस के द्वारा, उसके बारे में हम आज आपको बताते हैं, आपको बताएंगे। और ये भी चर्चा करेंगे कि जो थर्ड ईयर के GNM third year के स्टूडेंट हैं बहुत दिनों से वेट कर रहे हैं एग्ज़ाम का, जो फर्स्ट ईयर करंट सेशन वाले हैं 21-22 वाले हैं, उनका भी जो एग्ज़ाम से रिलेटेड अपडेट है वो भी कुछ कुछ पता चला है हमें, उसके बारे में भी आपको बताएंगे। और जो सप्लीमेंट्री वाले, जो सेकेंड ईयर सप्लीमेंट्री वाले जो वेट कर रहे हैं अभी तक, उनके बारे में भी बताएंगे आपको। और क्या कुछ होने वाला है, कब तक में क्या होगा, हम लोग गैस ही कर सकते हैं, उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको, आपको दिखाते हैं कि जो nursing फैकल्टी, जो nursing tutor होते हैं nursing कॉलेज के, A N M, G N M, B S C nursing के जो स्कूल होते हैं उनमें जो ट्यूटर होते हैं उनके लिए क्या कुछ कहा है nursing Counsil ने, ठीक है, उसके बारे में हम आपको बताएंगे कि Counsil ने एक नोटिस के द्वारा जो है सभी nursing संचालक या जो MP में nursing कॉलेज में पढ़ाई पढ़ा रहे हैं, एज ए ट्यूटर पढ़ा रहे हैं, उनके लिए एक नोटिस है, ठीक है। वो नोटिस के बारे में हम आज बात करते हैं, ठीक है दोस्तों। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि हम ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो nursing से रिलेटेड, MP nursing Counsil से रिलेटेड, बिहार nursing Counsil से रिलेटेड या फिर भारत में जितने nursing Counsil हैं उन सभी का सूचना, इन्फॉर्मेशन हम आप तक पहुंचाने का काम करेंगे। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि हम आपको बता रहे थे, ये आज ही का नोटिस है। एटलीस्ट डेट देख के ये लगता है कि Counsil ने अपना काम जारी किया हुआ है, अपना काम कर रहा है। यह जो है रजिस्ट्रेशन जो कॉलेज का 21-22 का या 22-23 का जो रिन्यूअल का चल रहा है, एफिलिएशन का चल रहा है, उसी से रिलेटेड है, क्योंकि सभी कॉलेजों से इन्होंने प्रिंसिपल, ट्यूटर, वाइस प्रिंसिपल के सारे जो रजिस्ट्रेशन है वो MP का होना चाहिए, वैलिड रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। उसके रिगार्डिंग ही यह जो है नोटिस निकाला गया है। क्या कुछ कहा गया है आप देख सकते हैं। कहा गया है nursing संवर्ग के रजिस्ट्रेशन रिन्यूअल, जिसका पाँच साल से अधिक हो गया है रजिस्ट्रेशन, उनको रिन्यूअल करना है, या जो अभी अभी जो bsc Nursing पास किए हैं या जो भी nursing संवर्ग हैं या फैकल्टी हैं, अगर नए हैं तो उनके लिए रजिस्ट्रेशन MP का होना अनिवार्य है, तो वो MP में रजिस्ट्रेशन अपना करवा सकते हैं। ठीक है, क्या कुछ कहा है आप देखिए, सूचित किया जाता है। देखिए, समस्त nursing संस्थाओं को निर्देश दिया जाता है कि आपके nursing महाविद्यालय में कार्यरत nursing संवर्ग फैकल्टी जो ट्यूटर का काम करते हैं, MP nurses registration Counsil में पंजीकृत हैं एवं उनके रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट की वैधता पाँच वर्ष समाप्त हो चुकी है। पाँच साल का वैलिड होता है, ठीक है, रजिस्ट्रेशन आपको फिर से पाँच साल के बाद रिन्यूअल करा कराना पड़ता है। तो वह nursing फैकल्टी का रजिस्ट्रेशन नवीनीकरण अनिवार्य रूप से शीघ्र कराया जाना सुनिश्चित करें एवं अगर आप एप्लीकेशन ऑनलाइन कर दिए हैं तो उस एप्लीकेशन को MP nursing सुझाव at the rate Gmail dot com पर उसको भेजना है। ठीक है, आगे क्या कहा है उन्होंने, कहा है मध्य प्रदेश नर्सेस रजिस्ट्रेशन काउंसिल में पंजीकृत फैकल्टी nursing फैकल्टी का रजिस्ट्रेशन नवीकरण नहीं होने की स्थिति में nursing संस्था को मान्यता से वंचित रखा जा सकेगा और इसकी जिम्मेदारी जो है स्वयं संस्था की होगी। ठीक है, तो बात करते हैं, ये तो था जो फैकल्टी हैं वहाँ के जो nursing tutor हैं उनके लिए है। अब बात करते हैं कि जो थर्ड ईयर वाले स्टूडेंट हैं उन्नीस बाईस सेशन के, उनका एग्ज़ाम अभी तक पेंडिंग क्यों है। तो उसका सबसे पहला कारण तो ये है कि जो सेकेंड ईयर के जो स्टूडेंट है जिन्होंने सप्लीमेंट्री दिया है, ठीक है, उनका सप्लीमेंट्री का एग्ज़ाम सत्ताईस सितंबर से स्टार्ट हुआ था और आज जो है नवंबर हो गया है ट्वेंटी वन, लेकिन अभी तक सप्लीमेंट्री का रिज़ल्ट नहीं आया है। तो जब तक सप्लीमेंट्री का रिज़ल्ट नहीं आता है, ठीक है, सप्लीमेंट्री का जब तक रिज़ल्ट नहीं आता है तब तक थर्ड ईयर का एग्ज़ाम का कोई कंफर्म नहीं है। सप्लीमेंट्री का रिज़ल्ट आ जाएगा तो मुझे ऐसा पता चला है कि सप्लीमेंट्री का रिज़ल्ट आने के विद इन वीक जो है थर्ड ईयर का एग्ज़ामिनेशन फॉर्म भराया जाएगा। ठीक है, और मे बी दिसंबर या जनवरी, जैसा उन्होंने बताया हमें, दिसंबर या जनवरी में एग्ज़ाम होने की संभावना है। ठीक है, लेकिन कुछ कह नहीं सकते क्योंकि बहुत सा डेट जो है फेल हो चुका है। हम लोगों ने बहुत आस से इंतज़ार कर रहे हैं थर्ड ईयर का एग्ज़ाम का, लेकिन सारा डेट जो है फेल मार रहा है। ठीक है, और दूसरी बात, जो अभी सेकेंड ईयर वाले हैं, मतलब जिनका फर्स्ट ईयर का जो रिज़ल्ट कैंसिल हुआ था फिर रिज़ल्ट आया, तो उनका अभी बहुत टाइम लगने वाला है, क्योंकि उनका जो रिवोल्यूशन रिज़ल्ट है वो आने के बाद इन लोगों में जो फेल कर गए हैं या जिन्होंने एग्ज़ाम नहीं दिया है, फिर से ये लोग सप्लीमेंट्री का एग्ज़ाम देंगे, ठीक है। इनका सप्लीमेंट्री होने के बाद फिर सप्लीमेंट्री का रिज़ल्ट आएगा, तब कहीं जाके जो इनका सेकेंड ईयर का एग्ज़ामिनेशन फॉर्म है वो भराया जाएगा। तो इसमें काफ़ी टाइम लगने वाला है, तो आप लोग इत्मीनान से परीक्षा की तैयारी कीजिए, अच्छे से स्टडी करिए, ठीक है। और बात करते हैं जो करंट सेशन वाले हैं, ठीक है, जो करंट सेशन वाले हैं, करंट सेशन बोले तो जो 21-22 वाले स्टूडेंट हैं उनका रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी हो चुका है, ठीक है, उनका रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी हो चुका है, इनको कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस इनका क्या है, सिर्फ एग्ज़ामिनेशन फॉर्म को भराया जाएगा, उसके बाद इसका एग्ज़ाम ले लिया जाएगा। तो एक अंदाज़ा यह भी लगा सकते हैं कि जो फर्स्ट ईयर 21-22 और थर्ड ईयर 19-22, इन दोनों का एग्ज़ाम जो है एक साथ हो सकता है। और इसके बाद जो सेकेंड ईयर वाले GNM स्टूडेंट हैं उनका जो है कि इंडिविजुअल इसके बाद एग्ज़ाम लिया जा सकेगा, ठीक है। जहाँ तक मुझे पता चला है हमने आपसे डिस्कस किया है। बाकी जो कुछ भी अपडेट होगा वो हम आपको बताते रहेंगे, ठीक है दोस्तों। थैंक यू, धन्यवाद।